बॉलीवर्ट के मशूर फाशन डिजाइनर सब्यसाची मुखर्जी ने महिलाओं पर निशाना सादा है और उन्होंने बेहद हैरान कर देने वाला स्टेटमेंट दिया है दरसल हाल ही में सब्यसाची ने हारवर्ड इंडिया कॉंफरेंस में इंडियन स्टुडेंट से खास बात चीब की और इस दरान उन्होंने उन सभी इंडियन मिमन को आड़े हातों लिया है जो साडी के बगले वेस्टन आउटफिट्स को ज्यादा तवच्चो देती है सब्यसाची ने साडी को दुनिया की सबसे खुबसूरत पोशाक बताते हुए कहा कि ये भारते महिलाओं की पहचान है दुनिया भर में इसकी बहुत तारिफ होती है इसके अलावा इससे पहनना भी कोई मुश्किल काम नहीं है और अगर कोई भारते महिला या लड़की मुझसे कहे कि उसे साडी पहननी नहीं आती है तो मैं कहूंगा कि उन्हें शरम आनी चाहिए कि आपकी कल्चर की पहचान है और इसके लिए आपको आगे बढ़कर आवाज उठानी चाहिए इतना इनी सब्यसाची ने बाचीद में दिपका पादुकोन का भी एक्सांपल दिया तो इसमें एक भी सिल्वट नजर नहीं आती थी लेकिन अब सब्यसाची को लोगों ने सोचल मेडिया पर ट्रोल करना शुरू कर दिया है सब्यसाची की साडी वाले कमेंट पर लोगों ने उनके लिए क्या क्या ट्वीट्स किये है हाव अलब वही stand-up comedian तन में भट ने भी सब्यसाची को ट्रोल किया है May be fewer younger women are not wearing sarees because you are selling them for 80k bro Wow, since we are designing some also extremely costly sarees for a handful millionaires you have got a right to shame millions of women basis on their wear or want to wear Well, आप असमारे में क्या कहेंगे बताई आपनी और कमेंट सेक्शन में Bollywood की लेटिस कप्चब नीज और स्कूप्स के लिए सब्स्क्राइब आर चानल नव